हेलो एंड नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अनुभव, आप देख रहे हैं unique AppSites और आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारी एक और नई Video में। और इस Video के अंदर हम Web Designing की यूनिट नंबर टू जिसका नाम है Elements of HTML का full explanation देखने वाले हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। तो दोस्तों यूनिट नंबर टू जो है Web Designing की, उसका नाम है Elements of HTML. और उसके अगर हम कंटेंट्स की बात करें तो बहुत ईजी यूनिट है, वैसे बहुत प्यारी यूनिट है, बहुत बड़ी है, लेकिन हाँ बहुत अच्छी है, मतलब ईजी है, ठीक है। आ, सबसे पहले आते हैं आपके एलिमेंट्स। तो एलिमेंट्स के बारे में पढ़ने वाले हैं, फिर आएंगी लिस्ट, फिर आएगी tables, hyperlinks, images, multimedia and forms. अब शुरू करते हैं सबसे पहले एलिमेंट्स से। तो एलिमेंट्स क्या होते हैं? एलिमेंट्स होते हैं building blocks of HTML code. HTML document या फिर आप कह सकते हो तो HTML डॉक्यूमेंट या फिर HTML जो कोड होता है उसके बिल्डिंग ब्लॉक्स क्यों होते हैं? क्योंकि एक्चुअली क्या है कि इसके अंदर जो हम एलिमेंट्स को यूज करते हैं, जो इसके कंपोनेंट्स होते हैं वो ऐसे होते हैं जो HTML डॉक्यूमेंट को पूरा करते हैं, ठीक है। जैसे कि हमें पता है, जैसे हमने फर्स्ट यूनिट में भी देखा था कि जो HTML होता है वो एक स्केलेटन होता है, मतलब कि एक तरीके से फ्रेमवर्क होता है website का। अगर website के अंदर आपके HTML नहीं होंगे तो फिर आपको एक फ्रेमवर्क की एक स्टेबिलिटी, जो टेक्स्ट की स्टेबिलिटी है वो सारी चीज़ें नहीं मिल पाएंगी, राइट। तो क्या है कि जो बिल्डिंग ब्लॉक्स होते हैं HTML डॉक्यूमेंट के, अगर आपको HTML के अंदर आ, को वो करनी है, website बनानी है HTML की हेल्प से, तो आपको उसके अंदर एलिमेंट्स का यूज करना ही पड़ेगा। जो डिस्प्ले होता है, क्योंकि एक्चुअली बिल्डिंग ब्लॉक क्यों होता है, क्योंकि जो डिस्प्ले होता है ना, आपको जो जो भी website पे आप गए उसमें जो भी आपको टेक्स्ट या जो भी चीज़ें दिखती हैं वो सारी की सारी एलिमेंट्स की वजह से ही दिखती हैं। और एलिमेंट्स जो होते हैं ना वो ये भी डिफाइन करते हैं कि जो चीज़ें हैं स्क्रीन के ऊपर वो कैसी दिखेंगी या किस टाइप से दिखेंगी, मतलब कि जो उसकी प्रॉपर्टीज होती हैं, बोल्ड होगा, इटैलिक होगा, ज़्यादा बड़ा होगा, छोटा बड़ा छोटा होगा, ठीक है, ये वाली जो सारी चीज़ें होती हैं, सारे के सारे जो एलिमेंट्स होते हैं HTML के वो कंसिडर करते हैं। स्ट्रक्चर की बात करें तो दो चीजें होती हैं, एक तो होता है इसके अंदर ओपनिंग टैग और एक होता है closing tag. Opening opening tag के अंदर क्या करते हैं, बस आपको ऐसे करके एक एंगुलर जो होते हैं ग्रेटर देन और लेस देन वाले लगा देने हैं और उसके बीच में जो भी आपका एलिमेंट है उसे यूज कर देना है। और जो आपका क्लोजिंग टैग है बस उसके अंदर आपको एक स्लैश और एडिशनली यूज करना है, बाकी सब कुछ सेम रहता है, ठीक है। Elements are not case sensitive, ये केस सेंसिटिव नहीं होते हैं, मतलब कि अगर आप पी को स्मॉल लिखो या कैपिटल लिखो डजेंट मैटर्स, बस वहां पे पी होना चाहिए या फिर जो भी आप एलिमेंट यूज कर रहे हो वो होना चाहिए, स्मॉल में हो कैपिटल में हो डजेंट मैटर्स, ठीक है। एग्जाम्पल देख लेते हैं, जैसे HTML है हमारा, HTML के अंदर ओपनिंग ओपनिंग टैग भी होता है और क्लोजिंग टैग भी होता है, बॉडी के अंदर भी होता है, ठीक है। इसी तरीके से जो भी ओपनिंग और क्लोजिंग टैग होंगे वो हमारे HTML वो एलिमेंट्स होते हैं, ठीक है। एलिमेंट्स आर प्रीडिफाइंड, जो एलिमेंट्स होते हैं वो प्रीडिफाइंड होते हैं, मतलब यूजर अगर चाहे कि वो अपना एक एलिमेंट डिफाइन कर दे तो ऐसा पॉसिबल बिल्कुल भी नहीं है, वो ऐसा नहीं कर सकता है।
ठीक है, आगे बढ़ते हैं तो आगे आता है कैटेगरीज। जो कैटेगरीज होती हैं वो इसके अंदर मेजरली आठ होती हैं। सबसे पहला होता है रूट। रूट का मतलब क्या होता है, डॉक टाइप HTML आप लिखा होगा जरूर, जब आप HTML के अंदर website बनाते हो तो वहां पे लिखा होता है रूट डॉक टाइप, तो वो ये रूट हो गया। फिर उसके बाद ये डिफाइन करता है कि डॉक्यूमेंट किस टाइप का है, HTML है, CSS है, कैसे भी है, ठीक है। फिर आता है आपका मेटा डेटा, फिर उसके बाद आता है आपका सेक्शन, उसके बाद हेडिंग। हेडिंग हमने पिछले उसमें भी देखी थी यूनिट नंबर वन के अंदर। एच एन का मतलब क्या है, एच एन का मतलब है यहाँ पे नंबर, जो यहाँ पे जितना छोटा नंबर होगा उतना ही बड़ा टेक्स्ट होगा। अगर एच वन सबसे छोटा है नंबर है तो सबसे बड़ा जो टेक्स्ट होगा वो भी उसी नंबर का होगा। फ्लो आता है, फिर आपका फ्लो के अंदर क्या होता है, एब्रीवेशंस यूज की जाती हैं, जैसे ए, ए बी बी आर. फिर आती है आपकी फ्रीजिंग। फ्रीजिंग के अंदर Audio और एरिया आता है आपका। फिर उसके बाद आता है आपका एरिया, मतलब कि कितना एरिया डिफाइन करेंगे आप विड्थ में, हाइट में, ये सारी चीजें। एम्बेडेड का मतलब क्या होता है, एम्बेडेड का मतलब एक web पेज के अंदर आप जब Audio को, Video को कैसे भी आप मर्ज करते हो ना, मतलब मर्ज करने का मतलब ऐड करते हो, तो उसे एम्बेड कहते हैं, ठीक है। लेकिन जैसे कि उसकी स्टोरेज तो कहीं और है, लेकिन आप उसे शो अपनी website पर कर रहे हो तो उसे बोलते हैं एम्बेडिंग। जैसे कि आप नोट्स डाउनलोड करने के लिए, जैसे इस Video के जो नोट्स हैं वो डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेंगे, तो जैसे आप उसके ऊपर जाएंगे तो आपको एक website मिलेगी। तो website के अंदर आप देखेंगे कि जो मैंने है, मैंने कई सारे web, वो जो अपनी Video है उसको एम्बेड किया हुआ है, वहां पे लिंक्स को एम्बेड किया हुआ है, जिन लिंक्स के ऊपर आप क्लिक करके इजीली नोट्स को डाउनलोड कर सकते हो। तो ये सारी एम्बेडिंग होती है। और एम्बेडिंग किसी भी टाइप की चीज़ की हो सकती है, जैसे Audio की हो सकती है, कैनवास की हो सकती है, इमेजेस की हो सकती है, किसी भी चीज़ की हो सकती है, ठीक है। फिर आता है इंटरैक्टिव। इंटरैक्टिव का मतलब क्या होता है, आई फ्रेम्स को यूज करना, लेबल्स को यूज करना, बटन्स को यूज करना, जो कि इंटरैक्टिवनेस बढ़ाएं, जो यूजर है उसको अपनी तरफ अट्रैक्ट करें, ठीक है। तो इससे हमारी इंटरैक्टिवनेस जो होती है वो इंक्रीज होती है। आगे बढ़ते हैं तो आगे आता है हमारा मेटा डेटा। मेटा डेटा क्या होता है, इसके अंदर टाइप, इसके अंदर मेनली जो होते हैं आठ टाइप के होते हैं, ये इजीली हम समझना चाहें तो। मेटा डेटा क्या होता है, जो हमारी website होती है उसके अंदर जो चीज़ें यूज़ कर सकते हैं हम फॉर मेटा डेटा कई टाइप का होता है, एसईओ के लिए अलग यूज़ करते हैं, फंक्शनैलिटीज़ के लिए अलग यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे जो है वो मेटा डेटा एलिमेंट्स है जो कि आप HTML को मतलब जो website बना रहे हो, आप डेवलपमेंट कर रहे हो, उसके लिए यूज़ करोगे, ठीक है। सबसे पहला आता है आपका टाइटल। टाइटल के भी चार एट्रीब्यूट्स होते हैं, क्लास, लैंग्वेज, आईडी, स्टाइल, ठीक है। क्लास जो हो सकती, क्लास हो गई, फिर उसके बाद आईडी जो होती है वो अल्फा न्यूमेरिक होती है, ठीक है। लैंग्वेज, लैंग्वेज बता, लैंग का मतलब क्या है, लैंग्वेज बताती है। स्टाइल का मतलब कि क्या उसकी प्रॉपर्टीज होंगी, कैसा उसका स्टाइल होगा, बोल्ड, इटैलिक, फलाना ढिमकाना जो भी होगा, ठीक है। फिर उसके बाद क्या है, बेस एलिमेंट आता है। बेस एलिमेंट दो टाइप के होते हैं, H R E F. H R E F use करते हो आप यू आर एल के लिए। जब भी आपको कोई भी किसी भी लिंक में या किसी भी टेक्स्ट के ऊपर आपको अगर यू आर एल को ऐड करना हो तो आप ए एच आर ई एफ को यूज करके आप आराम से यू आर एल को एम्बेड कर सकते हो, ठीक है। फिर उसके बाद आता है टारगेट की कौन से टारगेट पे आपको पहुंचना है या फिर कौन सी आपकी टारगेट लोकेशन है जहां तक आपको लेकर के जाना है डेटा को।
ठीक है, आगे बढ़ते हैं तो आगे आता है आपका further target has five attributes. जो हमारा टारगेट होता है उसकी भी पाँच एट्रीब्यूट्स होती हैं। सबसे पहले आपका आ गया ब्लैंक, ब्लैंक के आगे ये सिंबल लगा हुआ है। फिर उसके बाद आपका ये ओपन करता है नई विंडो में। जैसे कि आप किसी भी टेक्स्ट के ऊपर क्लिक करोगे एंड उसमें आपने लिंक एम्बेड कर रखा है तो वो नई विंडो में खुलेगा, ठीक है। फिर आता है आपका पेरेंट, पेरेंट के अंदर क्या होता है, सेम फ्रेम, सेम फ्रेम के अंदर खुलेगा। फिर उसके बाद आता है आपका सेल्फ, सेल्फ के अंदर क्या होता है, से प्रेजेंट फ्रेम सेट। जो प्रेजेंट फ्रेम, फ्रेम सेट होता है मतलब कि जो प्रॉपर्टीज आप फिलहाल यूज कर रहे हो उसी प्रॉपर्टी के हिसाब से वो खोल देगा, ठीक है। टॉप, टॉप के अंदर क्या होता है, सेम विंडो, जिस विंडो में आप यूज कर रहे हो, जिस टैब के अंदर आप यूज कर रहे हो उसी टैब में ओपन कर देगा। और फिर उसके बाद फ्रेम नेम, ये भी रेस्पेक्टिव फ्रेम के लिए ही यूज होता है। सिंपल सी बात यह है, जो टारगेट है उसके पाँच एट्रीब्यूट्स होते हैं, आपको पता होने चाहिए। जो मेजर हेडिंग्स है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अंदर का जो कंटेंट है वो आप आइडियल अपने आइडिया से लिख सकते हैं, वो बेशक है, लेकिन जो मेजर हेडिंग्स है वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं तो आगे आता है हमारा third link element. Link element जैसे हम पहले डिस्कस कर चुके हैं, एच आर ई एफ हो गया, एच आर ई एफ लैंग हो गया, मीडिया हो गया, इन सब के लिए यूज करते हैं। मेटा एलिमेंट क्या होता है, कैर सेट हो गया, कंटेंट्स हो गया, एच टी टी पी इक्विवेलेंट हो गया। फिर उसके बाद कमांड एलिमेंट क्यों यूज करते हैं, टाइप लेवल आइकन के लिए। फिर उसके बाद आपका no script element. No script element के अंदर क्या होता है, हम जावा स्क्रिप्ट यूज करते हैं HTML, मतलब जब हमारी web designing की बात आती है आज की टेक्नोलॉजी में तो हम बहुत सारी वो यूज करते हैं स्क्रिप्ट्स को, जैसे कि रिएक्ट जेएस हो गई, उसके अलावा नोड जेएस हो गई, सारी की सारी नोड जावा स्क्रिप्ट ही हैं, जेएस सारी की सारी स्क्रिप्ट्स हैं, लेकिन हम मेजरली जो पढ़ने वाले हैं वो इसके अंदर जावा स्क्रिप्ट पढ़ेंगे सिर्फ और सिर्फ। तो जो इस web, जिस website के अंदर कोई भी स्क्रिप्ट नहीं होती, कोई भी जावा स्क्रिप्ट नहीं है, उसे हम नो स्क्रिप्ट एलिमेंट कहते हैं। फिर उसके बाद आता है आपका द स्क्रिप्ट. द स्क्रिप्ट के अंदर क्या होगा कि वही स्क्रिप्ट जो है वो यूज करी गई है सिंक्रोनाइजेशन के लिए, टाइप के लिए, करेक्टर सेट के लिए, डिफर करने के लिए। स्टाइल एलिमेंट क्या करता है कि टाइप, मीडिया, स्कोप्ड, जो भी आपको स्टाइल यूज करना है वो आप स्टाइल यूज कर सकते हैं। फिर उसके बाद आता है आपका H T M L tags. H T M L tags क्या होते हैं, embed directly in text to document, मतलब कि जो भी टेक्स्ट है उसको डॉक्यूमेंट के अंदर एम्बेड करने के लिए ये मेनली यूज किए जाते हैं। ये भी दो टाइप के होते हैं, एक होता है पेयर्ड और एक होता है सिंगुलर। पेयर्ड के अंदर क्या होता है कि वही ओपनिंग और क्लोजिंग टैग होंगे, सिंपल सी बात है। सिंगुलर के अंदर क्या होंगे कि वो अकेले रहते हैं, स्टैंड अलोन, अकेले रहते हैं, जैसे कि ब्रेक लाइन, ये हमने फर्स्ट यूनिट में भी देखा था ब्रेक लाइन वाला, राइट। फिर उसके बाद आगे बढ़ते हैं तो आगे आता है हमारा format text with H T M L elements. Format text क्या होता है? फॉर्मेट टेक्स्ट होते हैं कि जो भी आपका टेक्स्ट है उसका आप किस टाइप से फॉर्मेट रखना चाहते हो। फॉर्मेट वही कि बोल्ड होगा, इटैलिक होगा, स्मॉल होगा, बिग होगा, ये सारी चीजें जो होती हैं वो फॉर्मेट टेक्स्ट के अंदर आती हैं। जो आपका टेक्स्ट का फॉर्मेट होगा वो, वो इसका मतलब है। Elements change appearance like italic, bold etcetera. जो एलिमेंट्स है वो अपनी अपीयरेंस को चेंज कर सकते हैं, जैसे कि बोल्ड कर सकते हैं, इटैलिक कर सकते हैं और भी बहुत कुछ।
Has opening and closing tag, इसके अंदर ओपनिंग और क्लोजिंग टैग होता है। अगर बाई चांस आप ये पूछ सकता है क्वेश्चन में कि if you have not closed the tag what will happen, अगर आपने क्लोज नहीं किया टैग को तो क्या होगा। तो उस कंडीशन में क्या होगा कि जो आपका सारा का सारा टेक्स्ट है, जो भी नीचे तक जो सारा टेक्स्ट है वो सारा का सारा सेम फॉर्मेट में हो जाएगा, ठीक है। वो क्योंकि आपने क्लोजिंग टैग यूज नहीं किया है तो बाकी का जितना भी टेक्स्ट है वो सारा का सारा सेम फॉर्मेट में हो जाएगा जब तक उसे क्लोज नहीं किया जाएगा, ठीक है। दो कैटेगरी होती हैं, सबसे पहला होता है formatting with HTML, physical style element और दूसरा होता है formatting with HTML logical style elements. इसके अंदर क्या होता है, जैसे फिजिकल है, फिजिकल मतलब आपको खुद करना पड़ेगा। खुद कैसे करोगे, बोल्ड एलिमेंट, बी एलिमेंट का यूज करोगे, ठीक है। बी एलिमेंट कैसे की, ये आपने यूज कर दिया, ये ओपनिंग टैग हो गया, ये आपका क्लोजिंग टैग हो गया और इसके अंदर आपने लिख दिया आ, कुछ भी आपका जो भी टेक्स्ट है वो आप यहाँ लिख देंगे तो हो गया, ठीक है। अब जैसे इटैलिक है तो इटैलिक के अंदर आपने आई यहाँ लिख दिया, यहाँ पे आपने यू ए एस लिख दिया, unique appsites, और उसके बाद यहाँ पे आपने आई लिख दिया क्लोजिंग टैग, तो ये इटैलिक हो गया, राइट। फिर उसके बाद सेम टू सेम यहाँ पे होगा और जो इसका एब्रीवेशन है वो आप यहाँ पे यूज कर देंगे, ठीक है। दैट्स इट। ये, ये इसीलिए है और ये बहुत ईजी है समझना, bold, italic, small, subscript and superscript, ठीक है। आगे बढ़ते हैं तो आगे आता है हमारा formatting with logical style elements. तो इसके अंदर क्या होता है कि एनक्लोज्ड टेक्स्ट होते हैं, मतलब कि इसके अंदर टेक्स्ट होते हैं एब्रीवेशन, एब्रीवेशन की फॉर्म में, उनके कुछ ना कुछ अपने खुद के मीनिंग होते हैं, कुछ ना कुछ कॉन्टेक्स्ट होता है या फिर कुछ ना कुछ काम होता है, ठीक है। वो प्रिसाइजली जो होते हैं वो डिलीवर करते हैं यूजर को। अगर यूजर है, ठीक है, और उसको कोई एब्रीवेशन यूज करनी है तो वो ए बी बी आर को यूज कर सकता है। अगर उसे प्रोग्रामिंग कोड को करना है तो वो सी ओ डी ई यूज कर सकता है। सैंपल प्रोग्राम के लिए सैम्प यूज कर सकता है। कीबोर्ड कीज के लिए के डी बी यूज कर सकता है। एम्फेसाइज टेक्स्ट के लिए ई एम यूज कर सकता है। और एम्फेसाइज टेक्स्ट इंक्रीज, मतलब एम्फेसाइज भी करना है टेक्स्ट को, साथ ही साथ इंक्रीज करनी है बोल्डनेस को, तो वो स्ट्रॉन्ग यूज कर सकता है। तो ये थे कुछ हमारे एलिमेंट्स फॉर्मेट करने के लिए टेक्स्ट को। आगे बढ़ते हैं तो आगे आता है हमारे लिस्ट। लिस्ट क्या होती है जी? लिस्ट जो होती है, अब आपके जो कॉलेज होंगे उसमें भी आपकी जो एक अटेंडेंस की लिस्ट बनी होगी, ठीक है। तो लिस्ट में भी क्या होती है कि इसके अंदर आपके ओपनिंग और क्लोजिंग टैग दोनों होते हैं। उसके अलावा ये ग्रुप करती है रिलेटेड आइटम्स को एक जगह, ठीक है। जैसे कि आपकी क्लास का आ, वो है रजिस्टर है, अटेंडेंस रजिस्टर है, तो उसके अंदर जो लिस्ट बनी होगी वो आपकी क्लास की बनी होगी, जिनके रोल नंबर के हिसाब से सीक्वेंस में होंगे या फिर नाम के हिसाब से बनी होगी, जैसे भी है, ठीक है। तो वो लिस्ट हो गई। फिर उसके बाद इसके तीन टाइप्स होते हैं। सबसे पहला होता है ऑर्डर्ड, दूसरा होता है अनऑर्डर्ड और तीसरा होता है डेफिनेशन। ऑर्डर्ड सिंपल सा है, कुछ नहीं है। ऑर्डर्ड के अंदर ओ एल जो है आप लिख देना तो आपका ऑर्डर्ड का जो है वो एलिमेंट बन गया, टैग बन गया। उसके अलावा जो आपका नंबर और एलिमेंट है वो इसके अंदर हो सकते हैं। जैसे मैं आपको एग्जांपल देता हूं, जैसे आप ऊपर देख सकते हो ये एक लिस्ट बनाई है मैंने, ठीक है। ये एक लिस्ट ही तो है, ये किसकी है, लॉजिकल स्टाइल एलिमेंट्स की है। इसके अंदर मैंने one two three four five six, ये कौन सा ऑर्डर है, ऑर्डर वाइज लगे हुए हैं ना, ऑर्डर वाइज लगे हुए, राइट। तो ये किसमें आएगा, ऑर्डर्ड लिस्ट में आएगा। किसमें आएगा, ऑर्डर्ड लिस्ट में आएगा। अब अनऑर्डर्ड का एग्जांपल, अगर अनऑर्डर्ड की बात करें तो इसके अंदर आप यूएल यूज कर देना, हो गया काम। इसके अंदर आप क्या यूज करते हो, बुलेट्स यूज करते हो। बुलेट्स कैसे यूज करते हो, अब देखो जी इधर देख लेते हैं। इधर आपने देखा होगा तो मैंने HTML के आगे कोई भी नंबर नहीं लिखा है, तो आपको ये पता नहीं चल रहा होगा कि ये टॉपिक नंबर कौन सा है, नहीं पता चल रहा ना। उसके अलावा ये जो है ये भी स्टार्स बने हुए हैं, मतलब बुलेट्स बनी हुई है। ये तीन बुलेट्स हैं, अलग-अलग टाइप की बुलेट्स आप यूज कर सकते हो, ऐसे कोई नहीं है, लेकिन इसके अंदर कोई भी ऑर्डरिंग नहीं होती है, आपको पता नहीं चलेगा कि पहला कौन सा है दूसरा कौन सा है, राइट। तो वैसे ही यहाँ पे अनऑर्डर्ड लिस्ट हो गया। डेफिनेशन के अंदर आप तीन चीजों से इसको डिस्क्राइब कर सकते हो, DL, DT, DD। DL के अंदर क्या होता है, description list, description term and description each term. इसके अंदर क्या होता है, क्वांटम जो बुक है उसके अंदर एक एग्जाम्पल दिया गया है, E for everyone, right, E for everyone, और उसके बाद नीचे इन्होंने एक एलिमेंट यूज करके उसकी जो भी डेफिनेशन है वो लिखी हुई है, ठीक है, यही किया हुआ है ना। तो बस यही करना है, मतलब कि ई फॉर एवरीवन, जैसी कोई जैसी कोई ई फॉर एवरीवन आएगा तो मतलब जैसे कि मैंने यहाँ पे एब्रीवेशन यूज करके देखते हैं, देखते हैं कहाँ लिखा हो, कुछ ना कुछ तो लिखा होगा मैंने। जैसे कि हम लेट कर लेते हैं, तो ये ये मैं एक एब्रीवेशन यूज करने वाला हूँ आगे। इसका मतलब क्या है, बिटवीन है, राइट, बिटवीन है, ओके। तो अब क्या है कि ये जो है ना, इसके अंदर मैं अपनी डिफाइन कर दूंगा ई फॉर एवरीवन नहीं, ई फॉर बिटवीन कर दूंगा एंड उसकी जो डेफिनेशन है वो लिख दूंगा, दैट्स इट, ठीक है। सिंपल सा है, ज़्यादा मुश्किल नहीं है। ये आपको इंप्लीमेंट करने के लिए आ सकता है, तो प्लीज़ आप जो अपना HTML का है वो कर लीजिएगा ज़रूर। और दो कोड्स जो हैं बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, कम से कम हर साल पूछे ही जाते हैं। सबसे पहला है स्टूडेंट फॉर्म बनाने का, फॉर्म बनाने के लिए आपको ज़रूर आ सकता है। उसके अलावा दूसरा रजिस्ट्रेशन फॉर्म तो आएगा ही, उसके अलावा आपके लिए आ सकता है जो Railway का रिजर्वेशन होता है उसके लिए भी आ सकता है, ये इंपॉर्टेंट है। और अगर आपने इन दोनों में से दोनों ही कर लिए तो फिर तो सोने पे सुहागा। अगर आपने एक कर लिया तो आपको दूसरे का आइडिया लग जाएगा कि दूसरा कैसे करना है, तो आप दूसरा भी आइडेंटिकली कर सकते हो। मेन चीज आपको ये है कि ये पता होना चाहिए कि आपको किस किस चीज की नीड है ऐड करने के लिए उस web पेज में, ठीक है। तो आप नीड्स देख लेना आपको क्या क्या ऐड करना चाहिए उस web पेज के अंदर। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले प्लीज हमारे चैनल unique AppSites को यार सब्सक्राइब कर देना, Video को लाइक कर देना, शेयर कर देना अपने दोस्तों को, और बेल आइकन को जरूर दबा देना। और मुझे कमेंट सेक्शन में बताना आपको नेक्स्ट Video किस टॉपिक के ऊपर चाहिए, या फिर कोई मेरे लिए सजेशन हो, फीडबैक हो, प्लीज मुझे जरूर बताइएगा। आगे बढ़ते हैं तो आगे आता है आपका Tables। Tables क्या करती हैं, ये अरेंजमेंट होता है या फिर कलेक्शन होता है रोज एंड कॉलम्स का, ठीक है। अब टेबल हमने देखी है कई बार, ये हो गई हमारी, ये हो गई रो, ठीक है, ये होती है रो, ठीक है, मैंने इसको कैसे याद किया हुआ है। कई बार बच्चे क्या होते हैं कंफ्यूज हो जाते हैं रो और कॉलम में कि याद नहीं हो रहा जी, रो रो क्या, रो, रो क्या होती है, कॉलम क्या होता है, ठीक है। तो जैसे कोई भी है वो रो गया, रो रो के लेट गया, मैंने ऐसे याद किया था। तो ये रो रो के लेट गई तो मतलब ये रो है और ये क्या है, ये कॉलम है, ठीक है जी, कॉलम है ये, ठीक है जी। चलो जी, ये आपका रो और कॉलम हो गया। इसका जो अरेंजमेंट होता है, जब कई सारी रोज एंड कॉलम्स एक दूसरे मतलब एक, एक ही उसमें कलेक्शन में होती हैं तो उसको क्या बोला जाता है, टेबल बोला जाता है, ठीक है जी। इसके अंदर आप टेबल एलिमेंट का यूज कर सकते हो। टी आर रोज को बनाती है और टी डी जो है वो डेटा सेल्स को बनाती है। डेटा सेल क्या होता है, ये एक डेटा सेल है, ये एक डेटा सेल है, ठीक है, ठीक है जी। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो आगे आता है एलिमेंट्स क्या क्या होते हैं। सबसे पहले इसके अंदर सात एलिमेंट, आठ एलिमेंट्स होते हैं आपके। कैप्शन एलिमेंट होता है, कॉल ग्रुप होता है, कॉल एलिमेंट होता है, टी बॉडी होता है, टी हेड होता है, टी फुट होता है, टी आर होता है, टी डी और टी एच होता है, ठीक है जी। टी डी और टी एच को, टी आर और टी डी को हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं यहाँ पे कि टी आर का मतलब होता है क्रिएट रो और टी डी का मतलब होता है डेटा सेल्स को बनाना, ठीक है जी। कैप्शन के अंदर क्या करते हो कि आप कोई भी टेबल को नाम दे सकते हो। कॉल ग्रुप के अंदर क्या कर सकते हो, आपकी जो टेबल है उसके अंदर सारी की मतलब दो या दो से ज्यादा Tables हैं, ठीक है, और आपको सबके अंदर सेम प्रॉपर्टी चाहिए। मान के चलो कि मेरी एक टेबल है ए, एक टेबल है बी और एक टेबल है सी, और मुझे तीनों के अंदर ये चाहिए कि जो उनके बॉर्डर्स है ना वो ब्लैक कलर के हों। तो बिल्कुल जी मैं कॉल ग्रुप को यूज करूंगा, ए बी सी लिखूंगा, टेबल के नाम लिखूंगा और मैं उसके अंदर प्रॉपर्टी लगा दूंगा, बात खत्म, तीनों के बॉर्डर हो गए ब्लैक, ठीक है, अलग अलग यूज करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। कॉल एलिमेंट क्या होता है, डिफाइन प्रॉपर्टीज, ये डिफाइन करता है प्रॉपर्टीज को, जैसे कि सबका बैकग्राउंड कलर ग्रीन चाहिए जी, इस टाइप से, ठीक है। टी बॉडी, बॉडी का मतलब क्या है कि यहाँ पे group rows of a table, ये जो रोज हैं टेबल की उनको ग्रुप कर देता है। इसके अंदर भी तीन एलिमेंट होते हैं, आ, मतलब तीन एलिमेंट मतलब आप, आप ती, तीन काम से कर सकते हो, तीन तरीके से कर सकते हो। टी हेड हो गया, टी फुट हो गया और टी बॉडी हो गया। अब इनको अलग अलग देख लेते हैं। टी बॉडी तो हमने देख लिया जी, बॉडी को वो रोज को क्या करती है, ग्रुप करती है। टी हेड का काम क्या होता है, हेडर को डिफाइन करना। फुटर, टी फुट का काम क्या होता है, फुटर को डिफाइन करना। टी आर हमें पता है रोज वो करती है, क्रिएट करती है, और टी डी हमें पता है टी एच और ये जो होती हैं ये हमारी डेटा सेल्स को क्रिएट करने के लिए काम आती हैं। इसके साथ आगे बढ़ते हैं तो आगे आता है हमारा सेल स्पेसिंग। सेल स्पेसिंग क्या होता है जी, जैसे कि दो सेल है हमारे, उन दोनों के बीच में कितना हमें वो चाहिए, स्पेस चाहिए, उसे हम सेल स्पेसिंग कहते हैं। इसका अगर हम डिफॉल्ट देखें तो दो पिक्सल का होता है। बॉर्डर स्पेसिंग प्रॉपर्टीज यूज, जिसके अंदर बॉर्डर स्पेसिंग अगर आप लिख दोगे तो आपका सेल स्पेसिंग लग जाएगा। एग्जाम्पल देख लेते हैं, जैसे टेबल हो गया, curly braces, border spacing thirty pixels, तो यहाँ पे थर्टी पिक्सल्स का क्या होगा, आपका स्पेस आ जाएगा, ठीक है जी।
सेल पैडिंग देख लेते हैं। सेल पैडिंग के अंदर क्या होता है कि जो एज है और जो कंटेंट है उसके बीच में क्या क्या डिफरेंस, कितना स्पेस होगा, इसे बोलते हैं सेल पैडिंग। मतलब कि मान के चलो कि ये हमारी एक सेल है और एक हमारा ये सेल है, ठीक है। अब इन दोनों के बीच में जो डिफरेंस है ना, ये वाला जो डिफरेंस है ये मुझे बढ़ाना है। तो जैसे मैं 30 पिक्सल से 60 पिक्सल कर दूंगा तो ये वाला जो बॉक्स है ना ये इतना दूर चला जाएगा, ठीक है जी। ये जो है ना ये 60 पिक्सल हुआ और इसे हम क्या बोलेंगे, क्या बोलेंगे जी, इसे हम बोलेंगे सेल स्पेसिंग, ठीक है जी। अब मान के चलो कि हमारी टेबल है, टेबल के अंदर क्या है, एक सेल मेरा ये है और एक सेल मेरा ये है, लेकिन मुझे ये जो है ना ये वाला जो एरिया है ये ज़्यादा चाहिए। तो अब मैं क्या करूँगा, सेल पैडिंग को यूज़ करूँगा और सेल पैडिंग की मदद से क्या होगा, ये वाला जो डब्बा है ना मेरा ये इतना सा हो जाएगा, ठीक है, और ये इतना साइज बढ़ गया, ठीक है। जितना मैं बढ़ाऊंगा उतना बढ़ जाएगा, ठीक है। ये होती है सेल पैडिंग, ठीक है। कोई दिक्कत दिक्कत हो तो प्लीज मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना, मैं बता दूंगा आपको। आगे बढ़ते हैं तो आगे आता है आपका by default padding set to zero. By default क्या होती है, पैडिंग जो होती है वो जीरो सेट की जाती है। अगर बाई चांस आप पैडिंग को यूज कर रहे हो तो जीरो होगा उसका। यूज पैडिंग प्रॉपर्टी, इसके अंदर आप पैडिंग प्रॉपर्टी को यूज कर सकते हो। इसके अंदर आप क्या क्या यूज कर सकते हो, टॉप बॉटम लेफ्ट राइट, आप हर डायरेक्शन में इस प्रॉपर्टी को डिफाइन कर सकते हो, कोई भी किसी टाइप की भी दिक्कत नहीं है, ठीक है जी। एग्जाम्पल देख लेते हैं। यहाँ पे आपने टी एच टी डी किया और उसके बाद पैडिंग कर दी 14, मतलब कि जो आपका रोज है या जो कॉलम्स हैं, डेटा सेल्स हैं, उनका आपने पैडिंग कितना कर दिया, 15 पिक्सल्स कर दिया। और इसके अंदर आपने डिफाइन नहीं किया है कि लेफ्ट राइट टॉप बॉटम, तो चारों तरफ से 15 पिक्सल लग जाएगा, ठीक है जी। आगे बढ़ते हैं तो आगे बढ़ता है हमारा फ्रेम्स। फ्रेम्स क्या होते हैं? फ्रेम्स होते हैं ये डिवाइड करता है एक वेब ब्राउजर के अंदर डिफरेंट डिफरेंट सेक्शंस को, ठीक है। डिफरेंट डिफरेंट सेक्शंस को ये डिफाइन कर देता है कि ये वाला जो ऊपर वाला सेक्शन है, इतना सेक्शन वो किसी और का है। मान के चलिए ये मेरी एक website है, ठीक है। अब मैंने इतना सेक्शन दे दिया अपने नाम के लिए, इतना सेक्शन दे दिया मैंने अपने फोटो के लिए, और इतना सेक्शन दे दिया मैंने अबाउट अस, ठीक है। ये क्या हो गया, नेम हो गया, फिर उसके बाद ये क्या हो गया, फोटो हो गया, फिर उसके बाद ये क्या हो गया, अबाउट हो गया, ठीक है। अब ये जो ये जो तीन है ना, ये मैंने अपने इमेजिनरी तो बना लिए, लेकिन मैं इसमें कैसे बनाऊंगा भैया, इसमें तो बड़ी दिक्कत आएगी मेरे को करने में। तो इसलिए मैं क्या यूज करूंगा, फ्रेम यूज करूंगा। और फ्रेम की मदद से क्या हो जाएगा, ये वाला ये फ्रेम सेट हो गया, एक फ्रेम ये सेट हो गया, एक फ्रेम ये सेट हो गया, एक फ्रेम ये सेट हो गया। अब जब तीनों फ्रेम सेट हो गए ना, तो ये तीनों एक दूसरे में मर्ज नहीं होंगे, और जब मर्ज नहीं होंगे तो जो मेरी फॉर्मेटिंग है वो बिल्कुल ठीक रहेगी, बिना किसी दिक्कत के रहेगी। ये मेरे को चाहिए और इसलिए मैं फ्रेम्स को यूज करता हूं, ठीक है जी। चलिए, इसके अंदर आप फ्रेम सेट को यूज कर सकते हो डिवाइड करने के लिए। फ्रेम टैग जो होता है वो यूज करता है, फ्रेम जो इसके अंदर दो टैग्स यूज होने वाले हैं, सबसे पहले आपका फ्रेम सेट और दूसरा है फ्रेम। फ्रेम सेट जो टैग है वो यूज करते हो आप डिवाइड करने के लिए, जबकि जो फ्रेम टैग है वो यूज करते हो आप प्रॉपर्टीज डिफाइन करने के लिए, ठीक है जी।
कोई दिक्कत? मतलब कि फ्रेम सेटअप को आप यूज करोगे ये डब्बे बट जाएंगे एक दूसरे में, और फ्रेम जो डब्बों के अंदर वाली चीज है वो नाम कौन से उसमें होगा, फॉन्ट में होगा, कौन से कलर में होगा, बैकग्राउंड कलर कैसा चाहिए, वो सारी चीजें आपका फ्रेम टैग करेगा। ठीक है जी। टाइप्स ऑफ फ्रेम्स देख लेते हैं। तो टाइप्स ऑफ फ्रेम्स के अंदर चार टाइप्स ऑफ फ्रेम्स हैं हमारे। सबसे पहला है, टाइप्स किसके हैं, ये फ्रेम सेट एट्रीब्यूट के हैं। ठीक है जी, फ्रेम सेट एट्रीब्यूट के चार टाइप्स होते हैं। सबसे पहला हो गया कॉल, दूसरा हो गया रो, बॉर्डर, फ्रेम बॉर्डर। अब कॉलम क्या है, vertical frames, vertical frames, vertical frames, ठीक है। रो का क्या है, हॉरिजॉन्टल फ्रेम्स। बॉर्डर क्या है, विड्थ ऑफ बॉर्डर, बॉर्डर की चौड़ाई। फिर उसके बाद आता है आपकी फ्रेम बॉर्डर, मतलब थ्री डी बॉर्डर अगर आपको बनाना हो तो इसकी वैल्यू या तो येस और नो में होगी या फिर जीरो और वन में हो सकती है। ठीक है, बुलियन में होगी, मतलब कुल मिलाकर के। इनलाइन फ्रेम्स की बात करें तो ये display a web page within a web page, मतलब कि ये web पेज के अंदर web पेज दिखाता है। ठीक है, मान के चलो कि आपकी एक website है एंड यू वांट कि मैं अपनी website के अंदर, मतलब कि दो website है, एक है ए और एक है बी, ठीक है जी, ये दो website हैं एंड आप चाहते हो कि ए का जो ना थोड़ा सा प्रीव्यू बी में आ जाए, तो ये भी चीज पॉसिबल है HTML के अंदर with the help of inline frames. ठीक है, इनलाइन फ्रेम्स की हेल्प से ये पॉसिबल है, बिल्कुल है। ठीक है, आप बी का थोड़ा सा प्रीव्यू इसके अंदर दिखा सकते हो या फिर ए का प्रीव्यू या फिर किसी एक का भी दिखाना चाहो वो भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है जी। ठीक है, Hyperlinks की बात करते हैं तो Hyperlinks क्या होते हैं, HTML के लिंक को ही हाइपरलिंक बोला जाता है। जब आप एक लिंक के ऊपर क्लिक करते हो तो दूसरे डॉक्यूमेंट के ऊपर चले जाते हो या फिर दूसरी website के ऊपर चले जाते हो, तो ये भी हाइपरलिंक होता है। हाइपरलिंक को अगर आप किसी लिंक के ऊपर होवर करते हो, होवर का मतलब होता है कि उसके ऊपर आप स्क्रोल करते हो। ठीक है, मान के चलो ये एक लिंक होता, नाम मेरा ये जो नाम है ये एक लिंक होता, एंड जैसे आप इसके ऊपर ये वाला जो कर्सर होता है, ये वाला कर्सर होता है ना डिफॉल्ट जो हमारे अंदर होता है, उसके अंदर होता है, मतलब कंप्यूटर के अंदर, तो ये जो होता है ना ये वाला चेंज हो जाएगा हाथ में, ठीक है, जो उंगली वाला होता है वो उसके अंदर चेंज हो जाएगा। ठीक है, तो वही चीज़ यहाँ पे बोली गई है। फिर उसके अंदर अगर आपको यूज करना हो तो यूज कैसे करोगे, ओपनिंग टैग क्लोजिंग टैग होता है ए वाला। एग्जाम्पल देख लेते हैं, ए एच आर ई एफ, ये हम किस लिए यूज करते हैं, लिंक के लिए यूज करते हैं, यूआरएल ऐड करने के लिए यूज करते हैं। ए एच आर ई एफ ये बन गया हाइपरलिंक। अगर हम ए यूज नहीं करते तो हाइपरलिंक नहीं बनता भैया। ठीक है, तो ये क्या हो गया, A H R E F is equals to U R L, और यहाँ पे अपना लिंक का जो भी आप टेक्स्ट चाहते हो वो लिख दो और क्लोजिंग टैग लगा दो, दैट्स इट. ठीक है जी, ये आपका हो गया हाइपरलिंक। दोस्तों आप हमारा Telegram चैनल भी ज्वाइन कर सकते हो, ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में कर लेना, पर्सनली कनेक्ट हो सकते हो आप मेरे Social Media अकाउंट्स पे, वो भी आपके डिस्क्रिप्शन में है, देख लीजिएगा। इमेजेस की बात करते हैं तो इमेजेस क्या होते हैं, ये आप ग्राफिकल मीन्स से मैसेज को जब कन्वे करते हो तो उसे बोलते हैं इमेजेस। ये हमारे इंप्रूव करता है डिजाइनिंग को, क्योंकि अब मान के चलो कि बैकग्राउंड कलर मेरे को तो पसंद नहीं आ रहा, मेरे को तो नहीं चाहिए सॉलिड कलर, मेरे को तो ग्रेडियंट चाहिए। अब क्या होता है, ग्रेडियंट भी आपको बनाने में ना बड़ी दिक्कत आती है, जब नए नए जो वो HTML के वो होते हैं ना डेवलपर्स, उनको बड़ी दिक्कत आती है, तो वो क्या कर सकते हैं, ईजिली इमेजेस को यूज कर सकते हैं इंप्रोवाइज करने के लिए। उसके अलावा कई सारी आप वेबसाइट्स के ऊपर गए हो तो गए होगे तो वेबसाइट्स के अंदर भी कई सारा जो कंटेंट होता है ना उसके अंदर इमेजेस को यूज किया जाता है अच्छे से समझाने के लिए। ठीक है, तो जो ये क्या करता है, आपके डिजाइन को बहुत ज्यादा इंप्रूव कर देता है। इसके अंदर आप IMG टैग को यूज कर सकते हो। इसके अंदर बहुत सारे एट्रीब्यूट्स होते हैं, जैसे कि SRC होता है, ID होता है, लैंग्वेज होता है, और भी बहुत सारे होते हैं, पढ़ेंगे। आगे आता है आपका सिंटेक्स। सिंटेक्स के अंदर क्या है कि इमेज सोर्स, सिंटेक्स आपका image SRC source is equals to URL, और यहाँ पे जो भी आपका ऑल्टरनेट टेक्स्ट है। अब ऑल्टरनेट टेक्स्ट को क्यों यूज करते हैं, अब मान के चलो कि आपने ये मेरे नाम के ऊपर लिंक क्लिक किया, ठीक है। अब मान के चलो कि ये नाम, ये मेरी फोटो है, राइट। यहाँ पे आपने मेरे, मैंने फोटो लगाई थी ना अपनी, जो आपको दिखाया था web पेज, तो इसके अंदर क्या है कि एक फोटो है। अब फोटो के ऊपर जैसे आपने क्लिक किया, मेरी जो है Instagram आईडी खुलनी थी, ठीक है। अब मान के चलो कि ये वाली जो फोटो है इसके अंदर से जो मैंने अपना यूजर नेम चेंज कर दिया, और यूजर नेम चेंज करने की वजह से मैंने लिंक चेंज नहीं किया। अब क्या होगा, जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करोगे ना तो एरर मैसेज आना चाहिए। अब एरर मैसेज मैंने जब लिख ही नहीं रखा तो वहां पे वो पहिया घूमता रहेगा घूमता रहेगा। तो इसीलिए एरर मैसेज जानने के लिए कि अगर बाई चांस आपकी फोटो का लिंक काम नहीं कर रहा है या फिर इमेज काम नहीं कर रही है तो अल्टरनेटिव टेक्स्ट क्या लिखा आएगा, तो वो आप यहाँ पे लिख सकते हो, ठीक है जी। अदर एट्रीब्यूट्स की बात कर लेते हैं तो 12 एट्रीब्यूट्स हैं, ID, class, language, directory, D I R, title, style, S R C, alt, height, width, is map, use map, ठीक है। तो ये 12 हैं, आप इनके बारे में याद कर लीजिएगा। हेडिंग्स इंपॉर्टेंट है बहुत ज़्यादा, चाहे आपको अंदर का थोड़ा कम याद हो चलेगा, लेकिन मेजर हेडिंग्स आपको लिखनी है। एग्जामिनर को कम से कम ये बताना है कि हाँ भैया मेरे को आता है, मैं अंदर का थोड़ा सा भूल गया, लेकिन हाँ मुझे हिंट मिलता तो मैं कर लेता, ठीक है। या फिर आप उससे रिलेटेड कुछ ना कुछ लिख दीजिए, लेकिन आपको मेजर हेडिंग्स जो है इंपॉर्टेंटली याद करनी है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आगे आता है आपका formats of image. Formats of image का मतलब क्या होता है कि अलग अलग प्रकार की जो इमेजेस हैं वो होती हैं, अलग अलग टाइप के जो इमेजेस का एक्सटेंशन होते हैं, तो हम वही यहाँ पे देखने वाले हैं। फिलहाल हमारे पास तीन ही टाइप के फॉर्मेट्स हैं इजी से। सबसे पहला होता है GIF। GIF आपने देखा भी होगा, अब तो आप सबके पास व्हाट्सएप होगा, व्हाट्सएप के अंदर GIF का ऑप्शन आता है, आपने वो जरूर यूज किया होगा। तो वो क्या होता है, वो वेब ग्राफिक्स होते हैं, ठीक है जी। उसके अंदर लिमिटेड नंबर ऑफ कलर्स होते हैं, 256 कलर्स ही होते हैं, और ट्रांसपेरेंसी अलाउ करता है। ट्रांसपेरेंसी क्या होती है जी? ट्रांसपेरेंसी का मतलब होता है, मान के चलो कि आपकी एक website है एंड उसके ऊपर आप ये चाहते हो कि ये वाली जो GIF आपने लगा रखी है ना, ये बहुत ज़्यादा डार्क है, ये थोड़ी सी लाइट हो जाए या थोड़ी सी ट्रांसपेरेंट हो जाए, सो दैट पीछे का भी थोड़ा सा दिखाई दे, तो आप क्या कर सकते हो, उसे ट्रांसपेरेंसी भी कर सकते हो। छोटा होता है साइज में और साथ ही साथ पोर्टेबल होता है। पोर्टेबल मतलब कि आप इजीली एक जगह से दूसरी जगह इसको सेंड कर सकते हो, ठीक है जी। चलिए, दो टाइप की होती है, एक होती है GIF 87 और एक होती है GIF 89A। आगे बढ़ते हैं तो आगे आता है आपका JPEG। JPEG क्या होता है, इसके अंदर अनलिमिटेड कलर्स होते हैं जी। इसके अंदर आपके डॉट JPEG एक्सटेंशन को दो होते हैं, डॉट JPEG, डॉट JPG, ठीक है जी। कॉम्प्लेक्स एल्गोरिथम होती है जिसे हम JPEG एल्गोरिथम कह सकते हैं, और किसी भी इमेज को हम JPEG एल्गोरिथम की हेल्प से, मतलब मान के चलो आपके पास PNG इमेज है और आपको JPEG करनी है तो आप बिल्कुल कर सकते हो बिना किसी दिक्कत के, with the help of that complex algorithm, okay.
पीएनजी के अंदर क्या है, पीएनजी क्या है, ऑल फीचर्स ऑफ होते हैं। जीआईएफ जो होती है ना वो मूवेबल होती है, ठीक है। जीआईएफ मूवेबल मतलब कि मतलब इसके अंदर जैसे आपकी Video होती है, Video के अंदर जो सीक्वेंस होता है ना इमेजेस का, वो आप जीआईएफ के अंदर भी अचीव कर सकते हो, आ, बस आवाज़ नहीं होती, ठीक है, Audio नहीं होती है, बाकी आप अचीव कर सकते हो। पीएनजी क्या होती है, इसके अंदर जीआईएफ के सारे फीचर्स होते हैं और इसके अंदर लूजली लूजलेस कंप्रेशन होता है। लूजलेस कंप्रेशन का मतलब क्या होता है, जब आप इमेजेस को कंप्रेस करते हो ना, तो कंप्रेस करते टाइम क्या होता है, क्वालिटी कम हो जाती है। लेकिन पीएनजी के साथ ऐसा नहीं होता, कंप्रेस नहीं होती है वो, और कंप्रेस होती भी है तो क्वालिटी रिमूव नहीं होती, क्वालिटी कम हल्की नहीं होती है। अनलिमिटेड कलर्स होते हैं, अल्फा ट्रांसपेरेंसी होती है। अल्फा ट्रांसपेरेंसी मतलब कि ट्रांसपेरेंसी भी जो होती है ना बहुत सारी टाइप्स की होती है, अल्फा बीटा, तो इसके अंदर अल्फा ट्रांसपेरेंसी हो सकती है। वेरिएबल ओपेसिटी, वेरिएबल ओपेसिटी मतलब कि आप ओपेसिटी अगर इसकी चेंज करना चाहते हो तो वो भी कर सकते हो। आगे बढ़ते हैं तो आगे आता है हमारा Audio, और Audio क्या होती है जी, Audio होती है स्टोर्ड डिजिटल Audio डेटा, मतलब कि जो डिजिटल Audio डेटा है जो उसे स्टोर कर सकता है कंप्यूटर पे, उसे हम Audio कहते हैं। कन्वर्ट, अगर हम कन्वर्ट करते हैं Audio डेटा को डिजिटल डेटा के अंदर तो उसे हम बोलते हैं एनकोडिंग ऑफ रॉ डेटा। और अगर हम इसका उल्टा करते हैं, मतलब कि डिजिटल डेटा को Audio डेटा के अंदर चेंज करते हैं, तो उसे हम बोलते हैं डिकोडिंग ऑफ रॉ डेटा, ठीक है जी। फाइल फॉर्मेट्स की बात कर लेते हैं तो छह टाइप के फॉर्मेट्स होते हैं। सबसे पहला होता है आपका एएसी। एएसी की फुल फॉर्म क्या होती है, एडवांस्ड Audio कोडिंग। दोस्तों ये पिछले साल के क्वेश्चन पेपर में ये वाला क्वेश्चन था, Audio वाला क्वेश्चन था। एंड अगर मेरे पास टाइम मिल जाता है तो मैं बिल्कुल आपसे क्वेश्चन पेपर वो डिस्कस करने वाला हूं। मुझे कमेंट सेक्शन में भी बता देना अगर जरूरत हो तो। और प्लीज यार चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, एक टारगेट है सब्सक्रिप्शन का, सब्सक्राइबर्स का, वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन एरिया में दे दूंगा, वो देख लेना। जैसे ही आप वो अचीव कर दोगे मैं क्वेश्चन पेपर वाली Video तुरंत अपलोड कर दूंगा, ठीक है। चलिए ए सी देख लेते हैं। एडवांस्ड Audio कोडिंग होती है, लूजली, लूजी कंप्रेशन होता है, मतलब कि जो कंप्रेशन होता है वो लूजी होता है, लूज हो सकती है Audio क्वालिटी। फिर उसके बाद आता है आपका हैंडल कर सकती है हायर और लोअर फ्रिक्वेंसीज को, लेकिन जो फ्रिक्वेंसीज है वो 16 हर्ट्ज से ऊपर की होनी चाहिए, और ये बेटर होती है एम पी थ्री से, ठीक है जी। ये मैंने बेटर का मतलब ये एक आप एब्रीवेशन कह सकते हो, तो ये बेटर की मेरी एब्रीवेशन है, तो ये बेटर होती है किससे, एम पी थ्री से बेटर होती है। Audio इंटरचेंज फाइल फॉर्मेट, इसके अंदर क्या होता है, एब्रीवेशन क्या होती है इसकी, A I F F. High quality होती है, मल्टी चैनल होती है, और उसके अलावा 10 एम बी एक मिनट की, एक मिनट की अगर Audio रिकॉर्ड कर रहे हो तो भैया 10 एम बी ले जाएगी ये। स्टीरियो Audio होती है, स्टीरियो का मतलब क्या होता है कि अगर जैसे कि आप सुन रहे हो मेरी Audio को, अगर आप बाई चांस हेडफोन्स के अंदर सुन रहे हो ना, तो आपके दोनों लेफ्ट और राइट के अंदर इक्वल आवाज आ रही होगी, ठीक है, तो इसे बोलते हैं स्टीरियो। अगर बाई चांस एक के अंदर ही आवाज आ रही होती है तो उसको बोलते हैं मोनो, ठीक है। तो इसके अंदर क्या होता है, स्टोरी स्टीरियो Audio जो होती है इसको ये सपोर्ट करता है। सैंपल रेट जो होता है इसका 44.1 किलो हर्ट्ज का होता है, और साइज जो होता है वो उसका 16 बिट का होता है, ठीक है जी।
आगे बढ़ते हैं तो आगे आता है आपका Audio फाइल ए यू। ये सिंपल होती है, चार बिट चार लॉ एनकोडिंग होती है इसके अंदर। एक्चुअली क्या होता है, ये जो एनकोडिंग वगैरह होती है ना, इनके अंदर बहुत सारे टाइप्स होते हैं। जस्ट लाइक आप जो Audio इस टाइम पे मेरी सुन रहे हो वो 320 के बी पर सेकेंड के हिसाब से है, मतलब उसका जो सैंपल साइज है वो 320 के बी पर सेकेंड के हिसाब से है, के बी पी एस के हिसाब से है। एंड उससे भी ज़्यादा मैं अगर मैं बढ़ाना चाहूँ तो बढ़ा सकता हूँ, लेकिन वो हेडफोन्स वगैरह के अंदर सपोर्ट थोड़ा दिक्कत करने लगेगा। और उसके अलावा जो आपका सैंपल रेट है वो भी आपका डिफरेंट हो सकता है। जितना ज़्यादा अच्छा सैंपल रेट होगा उतनी ही ज़्यादा अच्छी क्लियरिटी होगी। अब जैसे कि आपने जो म्यूज़िक जो एप्लीकेशंस होते हैं उनको अगर देखा हो तो उसके अंदर तीन कैटेगरीज आती हैं, लो, हाई, मीडियम, राइट। तो इसके अंदर क्या होता है, अगर आप लोएस्ट चुनते हो तो सैंपल रेट और जो साइज होता है ना वो कम हो जाता है, लोएस्ट पे चला जाता है, ठीक है। 16 बिट तो नहीं जाता है क्योंकि बहुत ज़्यादा कम हो गया 16 बिट, और 44 भी बहुत ज़्यादा कम हो गया, इतना तो नहीं जाता है लेकिन हाँ कम हो जाता है। उसके अलावा आप जैसे आप उसके ऊपर जाते हो तो फिर 240 तक चला जाएगा, ऐसा होता है। एंड हाईएस्ट के अंदर 320 चलता है, राइट। तो ये होता है आपका Audio का सिस्टम। इसके अंदर मीडिया प्लेलिस्ट की बात करें तो ये एम थ्री यू इसकी, इसको बोला जाता है एब्रीवेशन में। ये प्लेलिस्ट को स्टोर करता है और सबसे पहले इंप्लीमेंट किया था विन ऐप ने। फिर उसके बाद जो ये क्या करता है, ये प्लेन टेक्स्ट रखता है अपने अंदर। अगर आप इसकी फाइल को डाउनलोड कर लो ना तो इसके अंदर प्लेन टेक्स्ट होता है। और ये क्या करता है, ये मीडिया फाइल्स एक पाथ स्टोर करके रखता है। मतलब मान के चलो ये फाइल है और इसके अंदर आप वन पे क्लिक करोगे तो पहले गाने के ऊपर पहुंचोगे, दूसरे के अंदर जाओगे तो दूसरे। जैसे हमारी प्लेलिस्ट होती है ना, प्लेलिस्ट के अंदर बस एड्रेस होता है, आप उसके ऊपर क्लिक करते हो गाना चल जाता है। स्टोर्ड कहीं और होता है लेकिन आपको बस शो होता है कि हाँ यहाँ पे है, ठीक है। I F F क्या होता है, interchange, interchange that file format, okay. ये जेनेरिक होता है, ट्रांसफर करता है data between software company, software to by software by different companies. मतलब कि जो डिफरेंट डिफरेंट कंपनीज के द्वारा सॉफ्टवेयर बनाए हुए हैं और बनाए गए हुए हैं ना, उनके अंदर Audio को एक साथ ही ट्रांसफर कर सकता है। Audio डेटा जो होता है वो टेक्स्ट फॉर्म में भी, Audio डेटा तो स्टोर करता ही करता है, टेक्स्ट भी, ग्राफिक्स भी, गेम्स भी सब स्टोर कर सकता है। और इसके पास कोई भी एक्सटेंशन नहीं होता है, सबका अपना अपना एक्सटेंशन होता है, इसका एक्सटेंशन नहीं होता। म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट डिजिटल इंटरफेस की बात करें M I D I F F, तो इसके अंदर क्या होता है, इंटरचेंज करता है म्यूजिकल इंफॉर्मेशन कई सारे प्लेटफॉर्म्स के अंदर। सिंथेसाइजर जैसे कि आ, हमारे कई सारे म्यूजिकल इंफॉर्मेशन जो होती है वो इंस्ट्रूमेंट्स के बीच में इंटरचेंज करते रहता है, ठीक है। जैसे सिंथेसाइजर, अब आपने ध्यान दिया होगा जब आप गिटार बजाते हो तो उसकी टोन अलग आती है, लेकिन वहीं जो गिटारिस्ट होते हैं, मतलब कि जब मशीनरी उनसे जब लीड्स वगैरह लगा दी जाती हैं, जब कनेक्ट कर दिया जाता है उनको, तो फिर वो अलग सी आवाज़ देने लगते हैं, ऑटो एनहेंस होने लगती है। और जब हम उनको स्पीकर्स में सुनते हैं, जब हम गाना बन के आता है तो उसके अंदर तो पता ही नहीं चलता यार ये गिटार बज रहा है, इतना प्यारा गिटार बज रहा है, हाँ गिटार की आवाज़ ऐसी भी होती है। तो ये क्या होता है, ये एनहेंस करने के लिए कि यूजर को जो एक्सपीरियंस है उसे एनहेंस करने के लिए ये वाला काम किया जाता है सिंथेसाइजर ही होता है। उसके अंदर आपने देखा भी होगा कि अब कई सारे फोन्स के अंदर डॉल्बी एटमॉस आने लगा है, टीवीज के अंदर भी डॉल्बी डॉल्बी एटमॉस आने लगा है, है ना। तो डॉल्बी एटमॉस क्या करता है, यही तो होता है, वो कई सारे इंस्ट्रूमेंट्स की जो इन्फॉर्मेशन होती है उसके हिसाब से वो बिट्स को नीचे ऊपर करता रहता है, सो दैट यूजर जो है ना, जो सुनने वाला है उसको मजा आए कि हाँ यार मैं कुछ सुन रहा हूँ। बेस हाई हो, कोई गाना है उसका बेस हाई है तो बेस हाई कर देता है ऑटोमेटिकली डॉल्बी एटमॉस। तो ये सारी चीज़ें होती हैं। Keyboard controller, sound card, PC and etcetera. उसके बाद आता है smaller than digital audio file. Digital audio file से छोटा होता है, क्रॉस प्लेटफॉर्म होता है, मतलब कई सारे प्लेटफॉर्म पे एक साथ आप यूज कर सकते हो। और जो पॉपुलर हमारे गाने बजाने वाले ऐप्स हैं वो एम I D I file को ही यूज करते हैं, एम पी थ्री फाइल को यूज नहीं करते हैं। इसी वजह से जब आप उन फाइल्स को डाउनलोड करते हो, जब जैसे आप कोई सा एप्लीकेशन यूज कर रहे हो, यूट्यूब म्यूजिक यूज कर रहे हो, या फिर आप स्पॉटिफाई यूज कर रहे हो, या फिर आप विंक यूज कर रहे हो, तो उसके अंदर जब भी आप गाने को डाउनलोड करते हो तो वो एम पी थ्री में डाउनलोड नहीं होता है, वो किसी और फाइल फॉर्मेट में डाउनलोड होता है, वो फाइल फॉर्मेट यही है, ठीक है जी। Video की बात करें तो Video क्या होती है, सीक्वेंस होती है कई सारी इमेजेस का। इसके अंदर सबसे पहला आता है AVI, AVI का एक्सटेंशन होता है डॉट AVI, एमपेग का एमपेग ही होता है। उसके अलावा क्या है, क्विक लाइम मूवी का, इसे आप क्यू टी या फिर एम ओ वी भी कह सकते हो। और लास्ट आता है आपका W M V, Windows media video, ठीक है। तो दोस्तों ये थी हमारी unit number two web designing का full explanation. होप सो ये आपके लिए बहुत ज्यादा हेल्पफुल रहा होगा। अगर हेल्पफुल रहा है तो प्लीज एक लाइक दे दो, कमेंट करके जरूर बताना कि कैसी लगी, कोई सजेशन हो, कोई नेक्स्ट Video किस टॉपिक के ऊपर चाहिए। और दोस्तों सब्सक्राइब कर देना, Video को लाइक कर देना, शेयर कर देना अपने दोस्तों को यार। और प्लीज़ टारगेट के लिए डिस्क्रिप्शन को आप देख लीजिएगा अगर आपको जो आपके सैंपल पेपर्स हैं, जो भी प्रीवियस क्वेश्चन पेपर है, उन्हें डिस्कस करवाना हो तो। हम मिलते हैं नेक्स्ट Video में। जय हिंद, जय Bharat। Thanks for watching unique app sites.